AI आज के दौर में काफ़ी ज़रूरी सा बन चुका है, चाहे वो गेम्स हों या फिर कोई अपना हमसफ़र ढूंढ रहा हो। आजकल AI को हर तरह से अपनाया जा रहा है। ऐसे में AI Robots का चलन कहीं दूर नहीं है, पास में ही है। जल्दी रोबोट्स हमें दिखने लगेंगे, अभी से भी दिख रहे हैं। ऐसे में आज हमारे IndiaTV में मेहमान हैं Robo Nano, और इसे बनाया गया है हिलबर्ट इनोवेशंस के फाउंडर हमारे साथ आज मौजूद हैं मिस्टर अमित गुप्ता। बहुत बहुत शुक्रिया सर हमारे साथ इस अजूबे को लाने के लिए और हमसे जुड़ाने के लिए, क्योंकि हम हमेशा से सोचते हैं कि AI Robots हमारे देश में, हमारी कंट्री के लिए क्या काम में आ सकते हैं हमारी डेली लाइफ में। एंड फर्स्ट आपसे बात करूं उससे पहले मैं इसे हाय कहना चाहूँगा। हाय Robo Nano, हाय। <laughs> तो जिस तरह से ये छोटी मोटी चीज़ें आप जो देख रहे हैं, इसके बारे में हम विस्तार से बात करेंगे, क्या कुछ है इसमें और क्या कुछ और हमें देखने को मिलेगा आने वाले समय में। सो सर, ग्रैंड welcome हमारी तरफ से हम चाहते हैं आपको देना। तो क्या लगता है कि ये जो रोबोट्स हमारे देश में धीरे धीरे आ रहे हैं, दुनिया में आ रहे हैं, तो किस तरह से आप देखते हैं कि लोग बोलते हैं AI जो है, रोबोट्स जो हैं, वो ह्यूमन की जॉब कहीं ना कहीं खतरे में डाल रहा है, तो क्या कहना है आपका इस पर?
So first of all thank you so much for inviting us here. And देखिए, हमारा ये मानना है कि AI से जो जॉब्स के खतरे की बात है, ये बात ठीक नहीं है। और uh, जो AI है या जो रोबोटिक्स है वो ह्यूमंस को असिस्ट करने के लिए यूज़ हो गई। तो इससे क्या होगा कि जो लोग हैं उनका लिविंग स्टैंडर्ड बढ़ेगा, वो लोग ज़्यादा प्रोडक्टिव काम कर पाएंगे।
बिल्कुल
कोई भी ऐसा काम जो रिपीटिटिव है या जो हैजार्डियस है वो हमें रोबोट के थ्रू कराना चाहिए।
जी।
तो फॉर एग्जांपल, अगर हमारे सफाई कर्मचारी हैं, रोबोट उनकी हेल्प कर रहा है उस गंदगी को साफ़ करने में, और वो लोग उस रोबोट को मॉनिटर कर सकते हैं और उसको उसके अलावा वो लोग बहुत अच्छे दूसरे प्रोडक्टिव काम कर सकते हैं। तो इससे क्या होगा, लोगों का उत्थान होगा और जो ह्यूमन रेस है वो प्रोग्रेस करेगी।
बिल्कुल। तो मतलब आपका कहना है कि रोबोट्स जो हैं वो जॉब के लिए खतरा नहीं है, बल्कि ह्यूमन नीड को वो कहीं ना कहीं आ, मतलब छूते हैं, उनका काम जो है वो आसान बनाते हैं।
जी।
सर रोबोट की बात करें, आपने जो ये अजूबा बनाया है हमारे साथ में जो है, इसके फीचर्स क्या क्या है, मतलब ये क्या क्या करने में किस तरह से एक ह्यूमन की मदद कर सकता है ये?
देखिए, रोबोट की अलग अलग तरह की शेप्स हो सकती हैं।
बिल्कुल।
ये जो रोबोट हमारे सामने बैठा है ये ह्यूमनॉइड है।
बिल्कुल।
तो ये ह्यूमनॉइड बहुत सारे काम कर सकता है हमारे लिए। तो जैसे कि ये ये टेलीमेडिसिन का काम कर सकता है। एक बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन इसका है जो कि टेलीमेडिसिन का काम कर सकता है। कोई ऐसी डिजीज़ है जो कंटेजियस है, जैसे हमने कोविड के टाइम पे देखा, तो डॉक्टर्स को और जो हमारे हेल्थ वर्कर थे उनकी जान को खतरा था।
बिल्कुल। जी।
तो ये रोबोट ऐसे में रिमोटली जाके पेशेंट से मिले, डॉक्टर इसके फेस के थ्रू उससे इंटरेक्ट करे, उसको मेडिसिन प्रिस्क्राइब कर दे।
ओके।
ये लोग सर्विलेंस का काम कर सकते हैं, जैसे आपके ऑफिस हैं या घर हैं, रोबोट उसके अंदर घूम रहा है, इसके अंदर हाई डेफिनेशन कैमरा लगे हैं और आप अपनी डिवाइसेस पे सिक्योरिटी वाले देख सकते हैं कि आपके घर की ऑफिस की सिक्योरिटी की क्या पोजीशन है।
और हम कहीं पर भी और हम कहीं पर भी हों, हम इसके थ्रू देख पाएँगे।
आप दुनिया के किसी भी कोने में हो, रोबोट घूमता रहेगा, देखता रहेगा।
ओके।
उसके अलावा ये एंटरटेनमेंट का काम कर सकता है, ये इंटरेक्शन का काम कर सकता है, कंपेनियनशिप का काम कर सकता है।
अच्छा। जी।
कुछ स्टेज ऐसी आएंगी, कुछ रोबोट ऐसे भी हैं जो कि आपका छोटा मोटा सामान घर के अंदर एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट भी कर सकते हैं।
ओके।
तो आजकल दुनिया में ऐसे भी रोबोट हैं जो कि पाँच छः किलोमीटर तक जाके और एक जगह से दूसरी जगह डिलीवरी कर पाते हैं।
अच्छा। सो अ, जब हम इसकी बात करते हैं तो हम चाहते हैं कि हमारा जो काम आसान किया जा रहा है वो ज़्यादा से ज़्यादा टाइम तक हो। चार्जिंग की बात जहाँ आती है तो कितने देर ये चल सकता है और कितनी देर इसको चार्ज करना पड़ता है बेसिकली?
देखिए, रोबोट का साइज़ जैसे जैसे बढ़ता जाएगा, बैटरी की कैपेसिटी बढ़ती चली जाती है और एक रोबोट चार्ज होने के बाद इस टाइप का रोबोट करीब 12 घंटे तक काम कर सकता है और इसको चार्जिंग करने के लिए करीब छः घंटे का समय चाहिए होता है।
ओके।
पाँच से छः घंटे में ये अपनी बैटरी फुल्ली चार्ज कर लेता है। जब ये बैटरी फुल्ली चार्ज कर लेगा और अपने काम पे निकल गया, जब इसकी बैटरी डाउन होगी ऑटोमेटिकली अपने चार्जिंग डॉक पे आ जाएगा, अपनी एनर्जी रीगेन करेगा और वहीं से काम करना स्टार्ट करेगा जहाँ से ये
तो मतलब इसमें हमें अ, अगर चार्ज भी करना है इसे हमारी ही नीड के लिए तो वो भी ये अपने आप खुद ही करेगा।
खुद ही कर लेगा।
क्या बात है! मतलब हम देखते हैं हमें जिस तरह की ज़रूरत है बिल्कुल वैसा ही एक रोबोट हमारे साथ मौजूद है। अ, सर कितना टाइम लगा इस रोबोट को बनाने में और आइडिया कहाँ से आया कि भाई रोबोट जो है वो मुझे बनाना है?
देखिए, जो रोबोटिक्स का कंसेप्ट है ये हमें 1999 में आया था और हमने एक्टिवली 2011 से इसके कंसेप्ट के ऊपर काम करना शुरू किया।
अच्छा।
हमें पहला प्रोडक्ट डेवलप करने में करीब छः एक साल का समय लगा और अभी ये बहुत नेसेंट स्टेज पे है।
हम्म हम्म हम्म, जी।
अभी तो AI का चलन स्टार्ट हुआ है, तो धीरे धीरे आने वाले समय में आप देखेंगे 10 साल में, 5 से 10 साल के अंदर हमारा ये मानना है कि इस टाइप की मशीनें not only in this shape in this shape बल्कि और दूसरी शेप्स में भी घर घर में पहुँचाएंगे।
अवेलेबल, क्या बात है। तो अगर घर घर में रोबोट्स आने लगे तो जो हमारे, मैं कहीं ना कहीं इस बात पे भी रखता हूँ कि हम धीरे धीरे ह्यूमन इवोल्यूशन को देखें तो एक ज़माना था जब हम ज़्यादा मूवमेंट करते थे, ज़्यादा काम करते थे, ज़्यादा एनर्जी वाले रहते थे। तो क्या ये रोबोट जो है वो हमें कहीं ना कहीं आलसी नहीं बनाता, लेज़ी नहीं बनाता आपके हिसाब से?
ये हमें लेज़ी नहीं बनाएगा। देखिए, हर चीज़ के अच्छे पहलू भी हैं, ख़राब पहलू भी हैं।
बिल्कुल।
ये आपको आलसी नहीं बनाएगा। आपके पास जो समय है उस समय को आप ज़्यादा प्रोडक्टिव काम करने में लगाइए।
जी। ओके।
ठीक है, आप ऐसा काम कीजिए जो कि प्रोग्रेस के लिए ज़्यादा ज़रूरी है। आपको क्यों वो रिपीटेटिव काम करना है जो हजार्डियस है या फिर एक रोज़ झाड़ू लगानी है, तो उसके लिए आपको खुद लगाने की क्या ज़रूरत है, वो, वो रोबोट लगाए और आप उस टाइम पे आप कोई दूसरा प्रोडक्टिव काम कीजिए।
हम्म। हम्म। जी।
घर की महिलाएं हैं, वो क्यों झाड़ू पोछे में ही हमेशा लगी रहें?
बिल्कुल सही।
क्या वो वर्किंग बन सकती हैं?
वर्किंग बन सकती हैं वो।
हमारे देश में more we have more women than man, 52% हमारी जो पॉपुलेशन है वो मैन है।
बिल्कुल।
तो हमें अपनी जो मैन पावर है, जो हमारी लेडीज़ हैं, हमें उनको भी समाज में और काम में इंगेज करना चाहिए।
जी। ओके। तो अगर जैसे हम अ, इसे देखें तो ये आपने जैसे बताया कि सर्विलेंस के लिए, तो क्या इससे मतलब एजुकेशनल पार्ट पे भी कहीं न कहीं हम आ सकते हैं कि बच्चों की पढ़ाई में भी ये मदद करेगा?
यस, तो ये बहुत सारी लैंग्वेजेस बच्चों को सिखा सकता है।
अच्छा।
राइट, इसके अंदर हम ऐसी प्रोग्रामिंग कर सकते हैं कि बच्चे इससे इंटरेक्ट करें इंटरेक्ट करें। ये बच्चों को लैंग्वेजेस सिखा सकता है, ये बच्चों को मैथमेटिक्स सीखने में हेल्प कर सकता है, प्रॉब्लम सॉल्विंग करने में हेल्प कर सकता है।
ओके।
तो ये सारे काम रोबोट से पॉसिबल हैं, हम करवा सकते हैं।
हम करवा सकते हैं आसानी से। तो सर जब हम रोबोट की ही बात कर रहे हैं तो AI और रोबोट पे आते हैं। डिफरेंस क्या रहता है बेसिकली कि हम जहाँ पर अब कंफ्यूज होता है क्योंकि AI जो टर्म है वो पिछले 7 या 5 सालों में ही प्रचलित हुआ है और उससे पहले रोबोट्स को हम सब जानते थे लेकिन AI को इतना कोई नहीं जानता था। So what is basically the difference between AI और AI वाले रोबोट्स जो हम बात करें?
देखिए, जब हम AI की बात करते हैं तो AI एक सॉफ्टवेयर है, ठीक है।
ओके।
सॉफ्टवेयर जैसे कि एक आत्मा है और जो रोबोट है, रोबोट एक बॉडी है।
हम्म। बॉडी है।
तो रोबोट की बॉडी के अंदर जब हम AI का सॉफ्टवेयर डालते हैं तो वो उसकी सोल बन जाती है और उसके अंदर हम जिस टाइप से भी प्रोग्रामिंग करेंगे वो उसे फंक्शन करेगा।
ओके। हम्म।
जैसे जैसे ये रोबोट एक फंक्शन करने लगता है तो there is a term called machine learning.
Okay.
वो मशीन लर्निंग से रोबोट ज़्यादा इंटेलिजेंट होता जाता है और इसीलिए हम बोलते हैं कि जब एक रिपीटेटिव फंक्शन रोबोट करता है तो वो ज़्यादा एफिशिएंसी से करता है और उसे बार बार आपको समझाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है।
नहीं पड़ती है। ये बात बिल्कुल सही कही। सो हमें इसको ज़्यादा समझाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये अपने आप अपने काम कर सकता है। लेकिन कहीं न कहीं हम कहते हैं कि मिसयूज़िंग की बात जहाँ पर आती है, तो क्या ये कहीं न कहीं घातक नहीं है कि अ, कई बार हैकिंग हो जाती है क्योंकि हम देखें कि आपने कहा जैसे सर्विलेंस कैमराज़ हैं, वही सर्विलेंस कैमराज़ अगर कोई हैक कर ले और हमारे कैमराज़ को कोई अ, सर्विलेंस अपने घर से कर ले, तो क्या वो पॉसिबल नहीं है?
देखिए, हर चीज़ का ख़राब पहलू भी है, अच्छा पहलू भी है।
जी।
यस, artificial intelligence के थ्रू आप बहुत सारी मिस इन्फॉर्मेशन फैला सकते हैं।
बिल्कुल।
आप लोग, कोई भी आदमी डेटा हैकिंग कर सकता है, उसका मिसयूज़ कर सकता है, मिस इन्फॉर्मेशन फैला सकता है।
बिल्कुल।
और क्योंकि AI एक एल्गोरिदम पे काम करती है जो कि आपके क्वेश्चंस के अकॉर्डिंगली इंटरनेट से इंफॉर्मेशन सर्च करके आपको वो चीज़ें थ्रो करती है आपके ऊपर।
बिल्कुल।
तो यस, ये तो इसका नेगेटिव साइड हो सकता है।
बिल्कुल, तो
तो उसके लिए प्रोग्रामिंग जो है वो बड़ी रिस्पॉन्सिबल होनी चाहिए और हम ये बोलते हैं कि इस चीज़ की एजुकेशन होनी चाहिए ना हम अपने घरों में बात करें, बच्चों को स्कूल्स में इसके बारे में हम एजुकेशन दें और गवर्नमेंट को इसके रेगुलेशन भी बनानी चाहिए।
बिल्कुल। सो बेसिकली AI robot जो है वो बिल्कुल हेल्पफुल है, लेकिन उसके कहीं न कहीं कुछ साइड इफ़ेक्ट्स भी हैं, लेकिन वो एक्चुअली आप पर डिपेंड करता है कि आप उसको किस तरह से यूज़ करना चाहते हैं। साथ में प्रोग्रामिंग जो सर ने बताई कि प्रोग्रामिंग एक तरह से सोल है पूरी बॉडी की और जिस तरह से इस रोबो को प्रोग्राम किया जा सकता है वो हम वहाँ पर देख सकते हैं कि उसी तरह जो रोबोट है वो काम करता है। Thank you so much sir हमारे साथ जुड़ने के लिए।
Thank you very much.